नमस्कार, सभी आंगनबाड़ी सेविका बहनों का स्वागत है poshan tracker App की एक नई वीडियो में। आज की ये वीडियो poshan tracker App की review वीडियो है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, poshan tracker App में हमें एक तारीख से लेके तीस तारीख या इकतीस तारीख तक हर रोज़ कुछ ना कुछ काम करना ही होता है, तभी आप लोगों को प्रोत्साहन राशि जो है पाँच सौ रुपये मिलती है। और आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे poshan tracker App के आखिरी दिन तक कौन-कौन से ऐसे काम हैं जिसको कंप्लीट करना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो आपको जो पाँच सौ रुपये प्रोत्साहन राशि दी जाती है वो आपका पेंडिंग रह सकता है। तो poshan tracker App की review वीडियो में आप सभी का स्वागत है। हम आपको बताएंगे ऐसे कामों के बारे में, अगर कोई भी काम आपका छूट गया है या पेंडिंग रह गया है तो कल लास्ट डे है, लास्ट डे से पहले आपको सभी कामों को एक बार review कर लेना है और कोई भी काम पेंडिंग है तो उसको कंप्लीट कर लेना है। आइए उन सभी कामों के बारे में बारी-बारी से आपको जानकारी देते चलते हैं। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आती है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि poshan tracker App को इस प्रकार से ओपन कर लेना है। poshan tracker App को ओपन करने के बाद सबसे पहला काम आप लोग जो डेली करती हैं वो डेली ट्रैकिंग है। तो डेली ट्रैकिंग तो आप लोग डेली करती ही हैं। हम बात करने वाले हैं उन कामों के बारे में जो आप लोग poshan tracker App में किसी कारणवश अगर आपका छूट जाता है उन कामों के बारे में review करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे आएंगे होम विजिट सेक्शन में। होम विजिट में आने के बाद जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं poshan tracker App में होम विजिट इस प्रकार से आप लोगों को दिखा रहा है। यहाँ पे कोई भी होम विजिट आपका छूटा हुआ नहीं रहना चाहिए महीने के आखिरी तारीख तक। तो आप लोगों को एक बार यहाँ पे चेक करना है कि हमने poshan tracker App में इस महीने का जो होम विजिट है वो कंप्लीट किया है या नहीं किया है। जैसा कि अभी यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे अभी लंबित यानी बकाया जो होम विजिट है वो सभी यहाँ पे दिख रहे हैं। ऐसा नहीं है कि सभी ये होम विजिट बकाया है यानी कि छूटा हुआ है। यहाँ पे आप लोगों को डेट दिखाई दे रहा होगा कि कब से कब तक आप लोगों को ये होम विजिट कंप्लीट कर लेना है। देखिए यहाँ पे 28 जुलाई से लेके 27 जुलाई तक लास्ट डेट है। इसके बीच में आप इसको कभी भी कंप्लीट कर सकते हैं, ये आपका छूटा हुआ नहीं माना जाएगा। सत्ताईस अगस्त अभी अगले महीने तक इसका डेट है, तो इसको आप लोग छूटा हुआ नहीं मानिएगा, ठीक है। अगर आपका कोई भी होम विजिट यहाँ पे 31 जुलाई के पहले दिखा रहा है कि 31 जुलाई लास्ट डेट है तो उसको आप लोग जरूर कंप्लीट कर लीजिए, नहीं तो यहाँ पे आपका छूटा हुआ में चला जाएगा। तो यहाँ पे पेंडिंग में आप लोगों को इस प्रकार से शो होने लगेगा। फिलहाल अभी इसमें बहुत सारा टाइम है, आप लोग यहाँ पे टाइम देख सकते हैं, उस अनुसार आप लोग अपना होम विजिट कंप्लीट जरूर कर लीजिएगा। ये आपका पहला काम हो गया।
उसके बाद दूसरे काम की ओर बढ़ते हैं। दूसरा काम आप लोगों का ये है कि यहाँ पे जो डैशबोर्ड आप लोग देख रहे हैं, डैशबोर्ड पे एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि ग्रोथ मॉनिटरिंग, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है आप लोगों का ग्रोथ मॉनिटरिंग। हर महीने हम लोग ग्रोथ मॉनिटरिंग करते हैं और बेसिकली आप लोग एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि ग्रोथ मॉनिटरिंग जो है एक से लेकर सात तारीख तक आप लोग कंप्लीट कर लीजिएगा। जैसे कि सात के बाद या दस के बाद आप लोगों को poshan tracker App की जो ग्रोथ मॉनिटरिंग की लिस्ट है वो आप लोगों को विभाग की ओर से भेजी जाती है कि आपने कितना ग्रोथ मॉनिटरिंग किया है या नहीं किया है। इसलिए आप लोग एक से लेकर सात तारीख तक कर लीजिएगा। अगर छूट भी जाता है तो दस तारीख तक मैक्सिमम आप लोग जो हो ग्रोथ मॉनिटरिंग है उसको ज़रूर कंप्लीट कर लीजिएगा। ठीक है, आपका कोई भी यहाँ पे इकतीस तारीख तक कोई भी यहाँ पे पेंडिंग नहीं दिखना चाहिए। अगर छूट भी जाता है तो आप लोग इकतीस तारीख से पहले या तीस तारीख से पहले उसको कंप्लीट जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, उसके बाद आगे चलते हैं हम लोग यहाँ पे बेनिफिशरी वाली कैटेगरी में। बेनिफिशरी वाली कैटेगरी में आने के बाद आपको यहाँ पे टी एच आर जो आप लोग वितरण करती हैं उस टी एच आर को आप लोग यहाँ पे ज़रूर चेक कर लीजिएगा कि जितने भी गर्भवती महिलाओं को हमने टी एच आर दिया है उनका टी एच आर कंप्लीट हुआ है या नहीं हुआ है। टी एच आर का जो एंट्री है आप लोग ज़रूर कर लीजिएगा। और टी एच आर भरते समय आप लोग एक बात का और ध्यान दीजिएगा, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया हुआ है, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से जाके उस वीडियो को आप लोग देख सकते हैं कि मैंने टी एच आर से संबंधित जो महत्वपूर्ण बातें हैं वो क्या-क्या बताई हैं। जैसे कि टी एच आर भरते समय आप लोग यहाँ पे जो तीनों कॉलम है उसको जरूर कंप्लीट कर कीजिएगा, नहीं तो आपका ये आधा अधूरा टी एच आर माना जाएगा। ठीक है, तो सभी का टी एच आर आप लोग जरूर भर लीजिएगा। जो बच्चे हैं, जो गर्भवती महिला है, धात्री महिला है, सबका टी एच आर कंप्लीट होना चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे हम मोड वाले ऑप्शन में आते हैं। मोड वाले ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पे हम घटनाएं वाले पे क्लिक करेंगे। घटनाएं वाले पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप V H S N D का जो कार्यक्रम होता है, जैसे कि आंगनबाड़ी केंद्र पे जो टीकाकरण की डेट आती है, उस टीकाकरण की डेट की एंट्री आपको यहाँ पे जरूर कर लेनी है। देख सकते हैं इस माह का जो टीकाकरण का डेट है वो यहाँ पे ऐड हो चुका है। आपके केंद्र पे जो टीकाकरण जिस डेट को हुआ है वो डेट आप लोग यहाँ पे अगर छूट गया है तो उसको आप लोग ऐड जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, फिर यहाँ पे बैक आते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पे सी बी ई कार्यक्रम यानी कि कम्युनिटी बेस्ड इवेंट जो कार्यक्रम होता है आंगनबाड़ी केंद्रों पे, गोद भराई दिवस, अन्नप्राशन दिवस, उसकी भी एंट्री आपको यहाँ पे जरूर कर लेनी है। यहाँ पे सात तारीख को गोद भराई दिवस कंप्लीट किया गया है, उन्नीस तारीख को अन्नप्राशन दिवस कंप्लीट किया गया है, यानी कि यहाँ पे जो सी बी ई का कार्यक्रम है वो यहाँ पे दोनों कंप्लीट हो चुका है। आपको भी एक बार चेक कर लेना है सी बी ई कार्यक्रम आप, आपका यहाँ पे कंप्लीट है या नहीं है। यहाँ पे कंप्लीट नहीं है तो आप लोग इकतीस तारीख के पहले कंप्लीट जरूर कर लीजिएगा।
फिर यहाँ से बैक आते हैं, फिर उसके बाद आते हैं यहाँ पे होम पेज पे। होम पेज पे आने के बाद आपने इस महीने जितने भी लाभार्थियों का न्यू रजिस्ट्रेशन किया है उनका अगर कोई भी आधार वेरिफिकेशन का काम बाकी है तो उसको आधार वेरिफिकेशन भी जरूर कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आइडेंटिफाई फादर आधार गार्जियन का जो एक मॉड्यूल दिया गया है उस मॉड्यूल में भी आपको जितने भी आधार आपको दिखेंगे उनको एक बार वेरीफाई कर लेना है कि ये किनके नाम से आधार वेरीफाई किया गया है। तो इसको अपडेट करने के लिए यहाँ पे अपडेट पे क्लिक करेंगे और इसका चूंकि मैंने आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से भी बताया था कि किस प्रकार से इसको अपडेट करना है, लेकिन यहाँ पे आपको ये वेरीफाई करना है कि ये जो आधार आपने डाला हुआ है वो बच्चे के फादर का आधार है या बच्चे के माता का आधार है या बच्चे के गार्जियन का आधार है, इसको यहाँ पे वेरीफाई करना है। तो अगर बच्चे के फादर का आधार है आपको यहाँ पे आप लोग यहाँ पे श्योर है तो यहाँ पे चाइल्ड फादर आधार पे सेलेक्ट रहने दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे नीचे आके सुरक्षित करे पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे से बारी बारी से सभी बच्चों का इस प्रकार से आधार वेरीफाई फादर या गार्जियन जो भी है आप लोग यहाँ से आसानी से कर सकते हैं। अगर गार्जियन के आधार से ये आधार वेरीफाई किया गया है इस बच्चे का तो यहाँ पे गार्जियन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपसे पूछेगा कि ये मेल है या फीमेल है, जैसे कि इनके माता के नाम से है या उनके कोई और अदर गार्जियन के नाम से है, तो उसको एक बार चेक कर लेना है। उसके बाद जिनके भी नाम से है यहाँ पे अगर माता पिता जीवित हैं तो हाँ पे क्लिक करना है और जीवित नहीं है तो नहीं पे क्लिक करके यहाँ पे सबमिट कर देना है। तो इस प्रकार से आपको ये काम भी कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको हर महीने के आखिरी तारीख तक जरूर चेक कर लेना है कि आपने कितना काम किया है, कितना काम पेंडिंग है। अगर कोई भी काम पेंडिंग हो तो आप उसको 31 तारीख से पहले जरूर कंप्लीट कर लें। तो I hope आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।